नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। Mokama के निर्दलीय विधायक anant singh पे एक बार फिर Bihar पुलिस का शिकंजा कसा है और उनके यहाँ से AK 47 की बरामदगी हुई है। इसके बाद वो फिर से घिरते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब anant singh पे Bihar पुलिस ने दबाव बनाया है। आपको याद होगा वो पहले जेडीयू के ही नेता हुआ करते थे, लेकिन जब nitish kumar से उनकी दूरियां बढ़ी तब उनके खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई की थी, उनको जेल भेजा गया था। उसके बाद फिर जब वो छूट के आए तो ये चर्चा थी कि वो munger से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, कांग्रेस में शामिल होंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। कांग्रेस उन्हें शामिल करना चाहती थी, लेकिन उनकी छवि को देखते हुए बाद में उसने अपना डिसीजन बदला और उनकी पत्नी neelam devi को munger से चुनाव लड़ाया। ये बात अलग है कि neelam devi चुनाव हार गई और वहाँ से जो आ, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं Bihar के, उनके जो है खासम खास सहयोगी Lalan Singh जो है चुनाव लड़े और वो चुनाव जीते। लेकिन इस बीच में इस चुनाव को लेकर के और उस चुनाव से पहले की जो दूरियां दोनों के बीच में बढ़ गई थी, nitish kumar और इस Mokama के निर्दलीय विधायक anant singh, जिनको डॉन भी कहा जाता है, वहाँ का छोटे सरकार भी बोलते हैं, उस दूरी का ही ये नतीजा है कि उनके यहाँ छापेमारी हुई है और छापेमारी में AK 47 जैसा असलहा मिला है। AK 47 का मिलना बड़ी बात है। हालांकि Bihar में जो अपराध आपराधिक घटनाएं होती रही हैं उनमें AK 47 के यूज होने की बात आती रही है। पूर्वी उत्तर प्रदेश की भी कई घटनाओं में AK 47 का इस्तेमाल हुआ है। आपको याद होगा जब कृष्णानंद राय की हत्या हुई थी उसमें भी इस तरह के हथियार का इस्तेमाल हुआ था। ये प्रतिबंधित हथियार है, इसका इस्तेमाल कायदे में इसे रखा नहीं जा सकता, लेकिन इस हथियार की बरामदगी उनके घर से हुई है। तो ये मान के चलिए कि Mokama के इस निर्दलीय विधायक के खिलाफ एक बार फिर से शिकंजा और ज़्यादा कस, कसा जाने वाला है, उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली है। स्वाभाविक सी बात है कि जिस किसी पे आरोप लगता है वो कोई ना कोई बचाव अपने पक्ष में रखता है कि ये उनके खिलाफ साजिश की जा रही है या राजनीतिक साजिश का नतीजा है। anant singh भी ये बा, यही बात बोलेंगे, लेकिन असल में इस बात का उनके पास कोई जवाब नहीं है कि उनके घर से एक पे AK 47 कहाँ से आया। अब देखते हैं कि इस AK 47 को लेकर के वो क्या तर्क देता है, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि जब राजनीति में ये सब होता है तो ये भी बातें कही जाती है कि उनके खिलाफ साजिश रच के और ऐसी कार्रवाई की गई। तो जो भी इसमें और जानकारी मिलती है उसके बारे में हम आपको जानकारी देते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel inkhabar. Thank you.
inkhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।